हेलो सीएमए स्टूडेंट्स, कैसे हो सब लोग? CMA FINAL का आज हम लोग पेपर नंबर 16 यानी direct tax and international taxation को डिस्कस करने जा रहे हैं। और बहुत ही इंपॉर्टेंट है बच्चों सीएमए के प्रोस्पेक्ट्स के लिए, फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स के लिए। अगर आप चाहते हो एक अच्छी कंपनी में जॉब करना और वो भी इनकम टैक्स ऐसी फील्ड के अंदर काम करना, तो भाई पेपर नंबर 16 को अच्छे से समझो, अच्छे से इंजॉय करो। और ये उन्हीं को मज़ा आने वाला है जिनको CMA Inter में DIRECT TAX में मज़ा आता था, ठीक है। तो बहुत सारे बच्चों ने CMA Inter DIRECT TAX शायद मुझसे किया है, कुछ बच्चों ने कहीं और से किया है, फ़र्क नहीं पड़ता। Final के अंदर आपको फिर से एक शुरू से स्टार्ट करना पड़ेगा। इसका रीज़न ये है कि Final के अंदर बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो इंटरमीडिएट से कनेक्टेड हैं। जी हाँ, तो आपको अगर ये लग रहा है कि अब इंटरमीडिएट ख़त्म है, DIRECT TAX वो वाला ख़त्म है, पीजीबीपी को भूल जाओ, कैपिटल गेन को भूल जाओ, तो आप गलत सोच रहे हो दोस्तों, क्योंकि पीजीबीपी और कैपिटल गेन दोबारा करना है। CMA FINAL के अंदर आपको ये कोर्स को पढ़ने के लिए आपको पीजीबीपी, कैपिटल गेन जैसे टॉपिक्स को फिर से उठाना होगा और फिर से रिवाइज करना होगा, रेजिडेंशियल स्टेटस जैसे टॉपिक को उठाना होगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात CMA FINAL के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये कि इस पे फोकस किया गया है नॉन रेजिडेंट्स पर, कंपनीज और नॉन रेजिडेंट के केसेस पर, कंपनीज और नॉन रेजिडेंट्स के टैक्स ट्रीटमेंट्स पर फोकस किया गया है CMA FINAL के अंदर। बट इसका मतलब ये नहीं है कि इंडिविजुअल्स हमारे कोर्स में नहीं है दोस्तों, तो इंडिविजुअल्स भी है, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली भी है, कंपनी भी है, फर्म भी है, एसोसिएशन ऑफ पर्सन भी है, लोकल अथॉरिटी भी है और आर्टिफिशियल जुरिडिकल पर्सन भी है। ओ, मैं क्या बोल गया, पर्सन की डेफिनेशन दोस्तों, सेक्शन 2 क्लॉज 31 अगर आपको याद आ रहा हो तो मैंने आपको करवाता था सेक्शन 2 क्लॉज 31 इनकम टैक्स एक्ट 1961 में, याद है आपको? सीएमए इंटरमीडिएट के अंदर मैंने करवाया। अब वही पर्सन की डेफिनेशन में हर तरह के टैक्स ट्रीटमेंट हम लोगों ने पढ़नी है। इंटरमीडिएट का जो कोर्स था वो जनरली इंडिविजुअल्स पर फोकस करता था, इंडिविजुअल्स की टैक्स ट्रीटमेंट पे फोकस करता था, जहां पे हम सैलरी चैप्टर पढ़ते थे। अब हम सैलरी चैप्टर को हाथ नहीं लगाएंगे दोस्तों, बट सैलरी के अलावा house property, PGBP, capital gain, other sources, ये छोटी-छोटी ऐसी बातें हैं जो हमें थोड़ी-थोड़ी समझनी पड़ेंगी, थोड़ा-थोड़ा सब कुछ कंप्लीट करना पड़ेगा। साइमल्टेनियसली हमें कंपनीज और नॉन रेजिडेंट की टैक्स ट्रीटमेंट पर बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। इसके अलावा इंटरनेशनल टैक्स, जी हाँ, जो फॉरेन कंपनीज हैं उनकी ट्रीटमेंट कैसे होगा अगर हमारी देश की कंपनी का फॉरेन कंपनी के साथ कोई कनेक्शन है, उन दोनों कंपनीज का टैक्स ट्रीटमेंट कैसे होगा। एसोसिएट कंपनीज, जो कंपनीज इंडिया की हैं और फॉरेन कंपनी में उनकी कोई एसोसिएट है या सब्सिडरी है और वो एक दूसरे से कोई ट्रांजैक्शन करती हैं, तो ऐसी कंपनीज की इनकम टैक्स पर कैसे, मतलब कैसे टैक्स कैसे कैलकुलेट होगा, ये सब बातें दोस्तों हम इस पर्टिकुलर कोर्स के अंदर करने वाले हैं CMA FINAL PAPER NO 16 में। है ना इंटरेस्टिंग? तो सुनने में इतना मजा आ रहा है तो आप लोग सोचो कोर्स करने में कितना मजा आएगा। जी हाँ, कोर्स करने में बहुत मजा आएगा। तो मैं आप लोगों को स्टडी नोट जो भी इनके स्टडी नोट हैं, जो सीएमए इंस्टीट्यूट के मटेरियल में दिए हुए हैं, स्टडी मटेरियल दिया हुआ है, मैं उसी स्टडी मटेरियल से आपको करवाने जा रहा हूं इस कोर्स की इंट्रोडक्शन, और बाद में एक एक करके हम टॉपिक की करेंगे पूरी स्क्रूटनी, अंदर से इन डेप्थ एग्जामिनेशन करेंगे और समझेंगे कि क्या है CMA FINAL का ये DIRECT TAX। पेपर में 60 नंबर नहीं, 70 नहीं, 80 प्लस स्कोरिंग चाहिए। 80 प्लस स्कोर किया जा सकता है अगर बच्चा ध्यान से पढ़े, अच्छे से समझे। कोर्स बहुत सारा है। अगर बच्चे को ये लग रहा है कि कोर्स छोटा सा है, नहीं सर, कोर्स बहुत सारा है। सिर्फ Final की बुक मत देखो, Final की बुक के अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो गिवन नहीं है बट एग्जाम में पूछी जाती हैं, ठीक है। वो मैं आपको अभी एग्जामिनेशन पेपर भी दिखाऊंगा, आप वो पेपर देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि हाँ, एक कुछ ऐसी बातें भी हैं जो पूछी जाती हैं और वो बुक के अंदर गिवन नहीं है दोस्तों। तो करें इसको डिस्कस। आ जाओ दोस्तों, आ जाओ दोस्तों, हम लोग डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। हाँ जी दोस्तों, तो पेपर नंबर 16 DIRECT TAX के अंदर तो आप लोग नाम से ही, सब्जेक्ट के नाम से ही समझ गए होंगे कि DIRECT TAX and INTERNATIONAL TAXATION दो हिस्से हैं इस पूरे कोर्स के, है ना। DIRECT TAX भी है और INTERNATIONAL TAXATION भी है। आओ जरा देखते हैं इस इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल के अंदर क्या-क्या कवरेज दिया हुआ है। हाँ जी दोस्तों, तो 50 मार्क्स का एडवांस DIRECT TAX, 30 मार्क्स का इंटरनेशनल टैक्स और केस स्टडी एनालिसिस 20 मार्क्स का। अगर आप 100 नंबर के पेपर के हिसाब से देखें तो बिल्कुल ऐसा ही बनता है, बट क्या एग्जाम में सिर्फ 100 नंबर का पेपर आना है? नहीं, एग्जाम के अंदर तो और भी क्वेश्चंस आएंगे। जी हाँ, ऑप्शनल केस, पूरे ऑप्शंस भी अवेलेबल होते हैं। मेरे पास एक एग्जामिनेशन पेपर भी है, मैं आपको वो भी चीज़ दिखाऊंगा कि वो कौन सा पेपर है जो मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं, और वो मैं दिखाने वाला हूं कि मैं क्यों कह रहा हूं कि इसमें इंडिविजुअल्स का भी हमें करना होगा क्वेश्चन, इंडिविजुअल्स के भी कॉन्सेप्ट को एक बारी फटाफट क्विकली रिवाइज करना होगा, सो that हम लोग, अ, सारी बातों को कंप्लीट कर सकें, उसको कंक्लूड कर सकें और फिर हम इस पेपर के लिए तैयार हो सकें। ठीक है जी, तो आ जाओ दोस्तों, आगे बढ़ते हैं कोर्स की तरफ। क्या है इस कोर्स के अंदर? अब अगर आप ध्यान से देखो तो ये 50% का जो कोर्स कवरेज है वो कहता है assessment of income and computation of tax liabilities of various entities. अगर मैं आपको याद कराऊं आपका सीएमए इंटरमीडिएट, तो इंटरमीडिएट में आपने सिर्फ इंडिविजुअल्स पर फोकस किया था, ठीक है। और अब जो हम फोकस कर इंडिविजुअल्स और फर्म पर भी कुछ क्वेश्चंस हम लोगों ने किए थे, बट अगर आप यहां पर देखें तो यहां पर जो वेरियस एंटिटीज है उस पर इनका सबसे ज्यादा फोकस कंपनी पे होगा, हाँ फर्म पे भी होगा, ठीक है, और बहुत सारी एंटिटीज जैसे कि charitable trust, association of person. Yes, आपको सारी बातें आपको करनी होंगी, ऐसा नहीं है कि आपको कोई चीज छोड़नी है। तो आपको यहां पर कंप्यूटेशन ऑफ कंपनी, फर्म और, एओपी बीओआई सब लोग करने होंगे। इनफैक्ट इंडिविजुअल्स भी करना होगा क्योंकि इसमें वेरियस एंटिटीज लिखा है। ठीक है, वही पर्सन की डेफिनेशन जो हम लोग अपने पहले भी पढ़ चुके हैं इंटरमीडिएट के अंदर, सेक्शन टू क्लॉज थर्टी वन। भाई इनकम टैक्स एक्ट तो वही है ना बेटा, कोई ये थोड़ी ना कि कोर्स चेंज हो गया, Final में चले गए तो कोर्स इनकम टैक्स का कानून हट गया, नहीं, इनकम टैक्स का लॉ वही है, सब चीज़ें वही पढ़नी है। बट कुछ ऐसी चीज़ें भी होंगी जो आपके पास, आपको एटलीस्ट न्यू जो करना होगा वो 50 परसेंट से ज़्यादा कोर्स है जो न्यू करना होगा, 60 परसेंट कोर्स होगा जो आपको न्यू पढ़ना होगा, 40 परसेंट कुछ रिपीटेड थिंग्स भी होंगी। समझ में आ गई बात? नाउ अच्छा, अब आपने पहले किया है नहीं किया भूल जाओ उसको, पहले क्या किया, अब आपने सिर्फ फोकस करना है एक एक चीज पर, अच्छे से रिसर्च करेंगे, कोई चिंता करने वाली बात नहीं है। Tax management return and assessment procedure बहुत ही ज़्यादा ध्यान दिया गया है, इंटरमीडिएट में भी था बट Final के अंदर थोड़ा सा ज़्यादा बड़े लेवल पर उसको और फोकस किया गया है। ग्रीवेंस रिड्रेसल, जहां पे पेनल्टीज और अगर आप अपील करना चाहो इनकम टैक्स के अंदर, अगर आप अपील करना चाहो कि भाई आ, आ, अगर मुझे ऐसा लगता है कि मेरे से ज़्यादा टैक्स वसूला जा रहा है, तो अगर आपको लगता है कि आपके साथ कुछ गलत हो रहा है तो आप इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को बता सकते हो, बोल सकते हो। और उसके लिए आपको किसके पास जाना होगा, ये बातें भी मैं वैसे इंटरमीडिएट में थोड़ी थोड़ी बता देता हूँ। कमिश्नर अपील्स याद आ रहा है दोस्तों, सबसे पहले आप कमिश्नर अपील के पास जाते हो, फिर आई टेट के पास जाते हो, फिर हाई कोर्ट के पास जाते हो और फिर सुप्रीम कोर्ट के पास जाते हो और फिर घर जाते हो। ठीक है, तो जिन्होंने मेरे से इंटरमीडिएट में पढ़ा था, मैं कुछ ऐसी बातें बताता हूं इंटरमीडिएट में भी। ग्रीवेंस रिड्रेसल के अंदर हम अपील से रिलेटेड बातें डिस्कस करेंगे। ठीक उसी तरीके से पेनल्टीज एंड प्रोसिक्यूशंस क्या होंगी, क्या इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आपके ऊपर प्रोसिक्यूशन लगाएगा, क्या पेनल्टीज लगाएगा अगर आपने कुछ गलत काम किया। बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, बिजनेस रिस्ट्रक्चरिंग, मतलब अगर कोई अमेलगमेशन होता है या डीमर्जर होता है, ऐसे केसेस में इनकम टैक्स कैसे कैलकुलेट होगा। तो अभी तक हम लोगों ने ऐसी बातें नहीं पढ़ी थी, तो अब हम लोग ये वाली बातें भी करेंगे, है ना मजेदार। Different aspects of tax planning, हम लोग टैक्स प्लानिंग के एस्पेक्ट्स पढ़ेंगे कि टैक्स को कैसे प्लान किया जाए, जो आप लोग सीखना चाहते हो, है ना, है ना। वैसे ही तो DIRECT TAX के प्लानिंग कैसे की जाएगी, बिल्कुल उसके बारे में हम समझेंगे। सीबीडीटी और अदर अथॉरिटीज, जी हाँ, इनकम टैक्स की अथॉरिटीज मैं इंटरमीडिएट में भी करवा देता हूं वैसे तो, बट आप लोग Final में एक बारी और अच्छे से डेप्थ से समझेंगे सीबीडीटी और उसके अथॉरिटीज, जो इनकम टैक्स की अथॉरिटीज हैं। E commerce transactions and liability in special cases, भाई पहली बार क्योंकि इनकम ई कॉमर्स ट्रांजैक्शंस पर कैसे इनकम टैक्स लगेगा, लगेगा तो बिल्कुल वैसे ही जैसे पहले लगता था, बट ई कॉमर्स ट्रांजैक्शंस पे कुछ और एक्स्ट्रा बातें हैं जो हम लोग डिस्कस करेंगे, क्योंकि अब ई कॉमर्स का ज़माना है, अब सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ट्रेडिंग होती है, आप भी घर बैठे बैठे अमेजॉन फ्लिपकार्ट से सामान मंगवाते रहते हो, तो उसीलिए उनके ऊपर टैक्स कैसे कैलकुलेट होगा, उनका इनकम टैक्स कैसे कैलकुलेट होता है, तो उसके बारे में बात की जाएगी। आईसीडीएस दोस्तों, इंटरमीडिएट में भी इसकी इंट्रोडक्शन थी, जी हाँ, हमने income computing disclosure standards final के अंदर भी कवर करने हैं, तो हम उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। ब्लैक मनी एक्ट 2015, जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल बहुत ही बढ़िया एक्ट है, हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। अगर आपके घर पे छापा पड़ता है, उस ब्लैक मनी पाई जाती है, तो वो ब्लैक मनी पर इनकम टैक्स कैसे लगेगा, क्या पेनल्टीज होंगी, क्या लाइबिलिटीज होंगी, क्या प्रोसीजर होगा, ये सारी बातें ब्लैक मनी एक्ट 2015 में लिखा गया है। तो इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, है ना इंटरेस्टिंग। तो भाई ये हो गया एडवांस टैक्स का जो 50 मार्क्स का कोर्स है। और इसके अंदर मैं आपको बता दूं दोस्तों, जो इन्होंने यहां पर नहीं दिया बट यहां पर हिंट छोड़ दिया, क्योंकि जब वेरियस एंटिटीज बोला तो उन्होंने यहां पर इंडिविजुअल्स भी कवर कर लिया, और जब इंडिविजुअल्स कवर कर लिया तो यहां पर इंडिविजुअल्स के अंदर, इंडिविजुअल्स के अंदर हमें पीजीबीपी, हमें कैपिटल गेन, अदर सोर्सेज को पढ़ना पड़ेगा। इस, इस दो, इन तीनों टॉपिक्स को हमें पढ़ना पड़ेगा जो हमने इंडिविजुअल्स में ऑलरेडी पढ़ा हुआ है। और इसी वाले टॉपिक का हमें कंपनी के तरीके से टैक्स निकालना होगा कि कंपनी कैसे टैक्स पे करती होगी, क्योंकि इंडिविजुअल्स तो हम लोग जानते हैं ना दोस्तों, स्लैब लगता है, ठीक है ना, हम लोग जानते हैं स्लैब रेट लगता है, बट कंपनीज कैसे टैक्स पे करती होंगी, फर्म्स कैसे टैक्स पे करती होंगी, इन इनकम्स के ऊपर हमें उस पर ध्यान देना है। और बच्चों एक बता दूं एक नया कॉन्सेप्ट, मिनिमम ऑल्टरनेट टैक्स। जी हाँ, कंपनीज के लिए एक ऑल्टरनेट टैक्स होता है जो हम लोग यहाँ इस चैप्टर के अंदर डिस्कस करने वाले हैं, इस कोर्स के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। जब हम इंटरमीडिएट पढ़ते थे मैंने आपको एक एएमटी करवाया होगा दोस्तों, याद होगा, ऑल्टरनेट मिनिमम टैक्स। बिल्कुल वैसा ही कंपनीज के लिए मैट बोला जाता है, बिल्कुल वैसा ही कंपनीज के लिए मैट बोला जाता है, फर्म्स के लिए एएमटी बोला जाता है। समझ में आ गई बात? सो हम लोग उसके बारे में डिस्कस करेंगे इस पर्टिकुलर कोर्स के अंदर, है ना मजेदार। सेक्शन ए, ये तो हो गया एडवांस DIRECT TAX लॉज। इसके बाद आ जाओ सेक्शन बी, INTERNATIONAL TAXATION के बारे में। 30 नंबर का ये कोर्स जो आपकी रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस होती हैं, बहुत ही ध्यान रखना बेटा, बहुत ज्यादा डिमांड है इस पर्टिकुलर कोर्स की। अगर आप इस INTERNATIONAL TAXATION को अच्छे से कर लो तो KPMG, PwC, E&Y, Deloitte, जरूरी नहीं है सिर्फ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ही जाते हैं, CMAs भी जाते हैं। तो अगर आप चाहो तो आपकी पोस्टिंग वहां पे भी हो सकती है। उनकी उनके पास INTERNATIONAL TAXATION का एक अलग डिपार्टमेंट होता है। इनफैक्ट सिर्फ सीए फर्म्स में नहीं, आप जितनी भी कंपनीज हैं जिनका नॉन रेजिडेंट के साथ लिंक होता है, किसी एसोसिएट या सब्सिडरी कंपनी का किसी के साथ लिंक होता है जो बाहर है कंपनी, वहां पर आपको INTERNATIONAL TAXATION पर ध्यान देना होगा। तो इसीलिए इंटरनेशनल टैक्स कैसे होता है, कैसे लगता है, कैसे कौन सी ट्रांजैक्शंस पर टैक्स लगेगा, कौन सी ट्रांजैक्शन पर टैक्स नहीं लगेगा, ये सारी बातें हम इस 30 मार्क्स के कवर करने वाले हैं इंटरनेशनल टैक्स के अंदर, जिसके अंदर हम लोग एक तो इनकम टैक्स एक्ट का, ये इनकम टैक्स एक्ट है बेटा, डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट। बच्चों याद आ रहा होगा रेजिडेंशियल स्टेटस में हम लोग आपको करवाते हैं कि अगर आप यहाँ पर भी रेजिडेंट हो गए और दूसरे देश में भी रेजिडेंट हो गए और दोनों ही देशों ने आपको टैक्स लगा दिया, चलो यहाँ पर आप रेजिडेंट हो, आप इस वजह से यहाँ पर टैक्स पे कर रहे हो और आप दूसरी जगह से इनकम कमा रहे हो, तो उस देश ने भी टैक्स लगा दिया और इस देश में भी टैक्स लगा दिया। सर इस, इन दोनों देशों के टैक्स से कैसे बचे? भाई मान लो अगर यूएस कहता है मेरा टैक्स का रेट 40% है, इंडिया कहता है मेरा टैक्स का रेट 30% है, तो भाई 40 और 30 आप लोग रख लो मेरी इनकम पर और मेरे लिए 30 छोड़ दो सर, ये भी रख लो ना, ये नहीं चाहिए हमें, ये नहीं चाहिए हमें। क्या करना है, हम लोग तो गुरुद्वारे बैठ जाएँगे, मंदिर बैठ जाएँगे, हमें क्या करना है भाई जिंदगी में, नहीं। तो भाई ये INTERNATIONAL TAXATION जो डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस है, जो डबल टैक्सेशन हो रही है, ऐसा ना हो, इस वजह से कुछ एग्रीमेंट्स बनाए जाते हैं। उन एग्रीमेंट्स में क्या लिखा होता है, उन एग्रीमेंट्स की जनरल थॉट प्रोसेस क्या होता है, उसको कैसे अवॉइड किया जाता है, इसके बारे में हम लोग समझेंगे। और समझेंगे अबाउट ट्रांसफर प्राइसिंग, जो मैं आपको बार-बार बोल रहा हूं, रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस। तो जब भी कोई रिलेटेड पार्टी जो दूसरे देश में है और उनसे हम कनेक्ट करते हैं, कोई भी चीज़ खरीदते हैं या बेचते हैं और उनके प्राइसिंग में कुछ डिफरेंस होता है जो कि नॉर्मल प्राइसेस से फर्क होता है, तो दोस्तों ऐसे केस में हम उनकी इनकम कैसे कैलकुलेट करेंगे और उन पर इनकम टैक्स कैसे निकालेंगे, इसके बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो 30 मार्क्स का ये और last section case study analysis जो 20 मार्क्स का होगा। तो दोस्तों ये है हमारा कोर्स। अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पर सेक्शन ए ये इस तरीके से ये कंटेंट भी दिया है, जैसे study note 1 assessment of various entities, जहां पे फोकस किया गया कंपनीज पर, और भी कुछ चैरिटेबल ट्रस्ट, लोकल अथॉरिटीज, ये है कुछ ऐसी चीजें हैं जो हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस करनी है, जो मेन फोकस किया गया कंपनी पर किया गया। यहाँ पर जान के इंडिविजुअल नहीं दिया गया, मैं आपको बता दूं, बट फिर भी हमें इंडिविजुअल वाली कुछ बातें पढ़नी होंगी और मैं आपको बताऊंगा क्या-क्या पढ़ना है, ठीक है। ये सारी कवरेज हम लोग करेंगे। आगे आ जाओ, स्टडी नोट 2, जो स्टडी नोट 2 है जो वो नॉन रेजिडेंट के बारे में है दोस्तों। नॉन रेजिडेंट की टैक्स ट्रीटमेंट, नॉन रेजिडेंट के ऊपर इनकम टैक्स हम कैसे निकालते हैं। अगर आपको याद आ रहा हो नॉन रेजिडेंट इंडिविजुअल, तो इंडिविजुअल के लिए वही स्लैब होता था जो नॉर्मली जनरल स्लैब रेट होता था। क्या 2.5 लाख रुपए वाला याद आ रहा है सबको? 2.5 लाख रुपए तक जीरो, 2.5 से लेके 5 लाख पे 5%, 5 लाख से लेके 10 लाख पर 20% और अब 10 लाख पर 30%। तो ये वही टैक्स रेट के बारे में। इसके अलावा नॉन रेजिडेंट कंपनीज पे टैक्स कैसे लगेगा सर? नॉन रेजिडेंट के टीडीएस ट्रीटमेंट्स, जी हाँ, नॉन रेजिडेंट्स पे टीडीएस ट्रीटमेंट्स, उनके ऊपर जो टीडीएस लगते हैं वो कौन से लगते हैं? वैसे तो मैं ये सीएमए इंटरमीडिएट में ही करवा देता हूं, बट स्टिल कुछ ऐसे सेक्शंस आप लोग Final में ज्यादा ध्यान दोगे नॉन रेजिडेंट्स की ट्रीटमेंट पर। समझ में आ गई बात? यह है स्टडी नोट 2। स्टडी नोट 3 में जब हम जाते हैं तो बात करता है प्योरली रिटर्न ऑफ इनकम की।
बेटा बड़ा ही मज़ेदार, बड़ा ही आ, सोचने वाला, समझने वाला, जहां पे हम इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करना सीखेंगे, रिटर्न कैसे फाइल की जाती है। वैसे ये सब मैंने वीडियो ऑलरेडी यूट्यूब वीडियो बनाई हुई है, बट हाँ कंपनीज की रिटर्न इनकम में क्या होता है, बहुत सारी चीज़ें, तो वो सारी इंडिविजुअल की, कंपनी, फर्म, सबकी रिटर्न्स ऑफ इनकम के बारे में यहाँ पर डिस्कस किया जाएगा। वैसे ये वही है जो हम लोग ऑलरेडी इंटरमीडिएट में भी कर चुके हैं, बट दोबारा फिर से करना है क्योंकि इंपॉर्टेंट है। समझ में आया? तो ये वो सारे उनके प्रोसीजर्स हैं, return of loss, return of charitable trust, belated return, revise return, याद आ रहा है? Return of charitable trust, return of income of political party, scientific research association, university college, ये हम लोग नहीं करते थे, अब करेंगे क्योंकि सारी एंटिटीज आ गई ना अब, तो अब हमें सारी एंटिटीज के बारे में उनकी रिटर्न फाइलिंग भी समझनी है। रिवाइज रिटर्न क्या होता है, डिफेक्टिव रिटर्न क्या होता है, इसके बारे में समझेंगे। आधार नंबर कोट करना जरूरी है, ये मैं इंटरमीडिएट में भी करवा देता हूं, आप लोगों ने ज़रूर किया होगा आधार नंबर कोटेशन या परमानेंट अकाउंट नंबर, इसके बारे में हम लोग यहां पर फिर से समझेंगे। ठीक है दोस्तों, स्टडी नोट फोर असेसमेंट प्रोसीजर, ये भी हम लोग ऑलरेडी इंटरमीडिएट में कर चुके हैं। Self assessment, scrutiny assessment, best judgement assessment, income escaping assessment और री असेसमेंट। बच्चों असेसमेंट कई टाइप की होती हैं, वो असेसमेंट के हम लोग सारे प्रोसेस की असेसमेंट कैसे होती है, किस केस में क्या, किस तरीके से टैक्स असेस किया जाता है, वो हम स्टडी नोट फोर में पढ़ेंगे असेसमेंट प्रोसीजर के अंदर। स्टडी नोट फाइव के अंदर हम पढ़ेंगे इंटरेस्ट, कि अगर हम लोग टैक्स देने में देरी कर देते हैं या हम लोग रिटर्न लेट फाइल करते हैं या फिर हम एडवांस टैक्स लेट जमा करवाते हैं, तो हम लोग कोई भी चीज़ जो हम लोग डिस्कस कर चुके हैं इंटरमीडिएट में, ये भी कर चुके हैं, बट फिर अगेन हमें अच्छे से पढ़ना होगा यहाँ पर और डेप्थ से पढ़ना होगा, इंटरेस्ट के क्वेश्चंस पे फोकस करना होगा। तो ये इंटरेस्ट एंड लेट फी, यहाँ पर इंटरेस्ट और लेट फी दोनों ही कवर होते हैं इस पर्टिकुलर चैप्टर के अंदर। ठीक है जी, तो हम लोग इसके अंदर पढ़ेंगे स्टडी नोट फाइव के अंदर। स्टडी नोट सिक्स दोस्तों, सर्वे, सर्च एंड सीजर। भाई अगर इनकम टैक्स वाले आपके घर पहुंच जाते हैं और आपके घर पे खूब सोना पड़ा होता है, सोने के बिस्किट, गोल्ड बिस्किट पड़े होते हैं, है ना, तो वो गोल्ड बिस्किट, वो गोल्ड कॉइन्स जो आपके घर से पाए गए, तो उसके ऊपर सर्च करने पर सीज कर लिए जाएंगे उस सिक्के को। क्यों? क्योंकि आपने सेटिस्फैक्टरी एक्सप्लेनेशन नहीं दी। कुछ याद आ रहा है ऐसा हमने कहीं पढ़ा था? जी हाँ, हम लोगों ने जरूर पढ़ा था। सेक्शन 68, 69, 69A, 69B, 69C, 69D, ये कुछ सेक्शंस होते हैं छापे वाली इनकम्स पर कैसे टैक्स लगता है। सर दोस्तों, सर्वे, सर्च और सीजर के प्रोसेस क्या होते हैं, ये सीज कैसे किया जा सकता है। सीज समझ गए ना, मतलब अगर आपके पास कुछ इनकम पड़ी, कुछ कैश पड़ा हुआ है और आप उसकी सेटिस्फैक्टरी एक्सप्लेनेशन नहीं दे पा रहे हो कि वो पैसा कहां से आया, तो गवर्नमेंट के पास पावर है कि वो उस पैसे को सीज कर ले अपने पास जब तक आप एक्सप्लेनेशन नहीं दे पाते हो। स्टडी नोट सिक्स के अंदर हम इसकी प्रोसेस समझेंगे, इसकी पावर समझेंगे, central board of direct taxes के पास क्या पावर है, कमिश्नर के पास क्या पावर है, ऑफिसर्स के पास क्या पावर है। समझ में आ गई बात?
दोस्तों हम लोग पढ़ेंगे study note seven, collection recovery and refund. आपको लग रहा होगा सर ये तो सारा मुझे लग रहा है थ्योरी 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 है। नहीं बेटा नहीं, जो आपका कोर्स है ना उसमें 50% से ज्यादा फिर से प्रैक्टिकल ही आने वाला है। जैसे इंटरमीडिएट में होता है दोस्तों, वैसे ही प्रैक्टिकल Final में भी प्रैक्टिकल ही आने वाला है। आपको इंटरमीडिएट की तरह Final में भी प्रैक्टिकल ही आने वाला है। मैं आपको कोर्स कुछ पेपर दिखाऊंगा, थ्योरी है, थ्योरी है, ऐसा नहीं है कि थ्योरी नहीं है। हाँ मैं ये कह सकता हूं कि इंटरमीडिएट से थोड़ी सी थ्योरी ज़्यादा है, ठीक है, बट स्टिल आपको यहाँ पर भी फोकस प्रैक्टिकल पे ही करना होगा, थ्योरी भी करनी है, थ्योरी के बिना आप पास नहीं हो सकते हो। तो आपको Final में थ्योरी प्रैक्टिकल दोनों को कॉम्बिनेशन बना के करना होगा तैयारी। आगे देखो, demand notice, collection, recovery and refund. तो दोस्तों अब हम लोग इनकम टैक्स पे करने की बातें कर रहे थे। अब अगर इनकम टैक्स ज्यादा पे कर दिया तो गवर्नमेंट आपसे, गवर्नमेंट आपको क्या देगा, रिफंड देगा। उस रिफंड को कैसे पे करेगा, रिफंड का क्या प्रोसीजर होगा, कितने टाइम में देगा, इस सब चीजों के बारे में हम लोग स्टडी नोट नंबर सेवन पढ़ेंगे। इनफैक्ट हम लोग पढ़ेंगे रिकवरी। रिकवरी में क्या होता है, जहां पर हमको लगता है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को लगता है ये बंदे ने कुछ इनकम छुपाई है, तो ऐसे केस में अगर वो कोई छुपाता है इनकम और हम लोग उसके ऊपर कोई फ्रॉड का केस लगा देते हैं, गवर्नमेंट लगा देता है, उस पर हम कैसे इनकम टैक्स आपसे रिकवर करेंगे, वो प्रोसेस क्या होगा, कैसे कोई ऑफिसर आपसे रिकवरी करवाएगा, तो वो, वो सारा प्रोसेस के बारे में यहाँ पे बात की गई है स्टडी नोट नंबर सेवन, है ना। कुछ बातें बिल्कुल अलग और कुछ ऐसी बातें जो इंटरमीडिएट से बिल्कुल कनेक्टेड है, है कि नहीं। आगे आ जाओ। Study note number eight is about appeals, rectification, revision, settlement commission. तो भाई अपील्स, मैंने आपको बताया था कि यहां पर इस पर्टिकुलर चैप्टर के अंदर आप अपील्स कहां कहां केस आपने, फॉर एग्जांपल अगर आपके साथ कुछ गलत हो रहा है, अगर आपको लग रहा है कि आपसे इनकम टैक्स ज्यादा लिया जा रहा है, तो आप इनकम टैक्स को कैसे अवॉइड कर सकते हो, कैसे आप अपील किसके, किसके पास जा सकते हो, कौन आपकी बात सुनेगा, क्या प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी सुनेंगे? नहीं सर। कौन सुनेगा आपकी बात यहां पर जब आपके पास आपसे इनकम टैक्स ज्यादा लिया जा रहा है या फिर आपको लगता है आपके साथ कुछ गलत हो रहा है, तो आप गुहार किससे लगाओगे? कमिश्नर अपील्स। जी हाँ, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे स्टडी नोट एट के अंदर। कमिश्नर अपील को जब हम लोग आ, आ, क्या कहते हैं अपना केस देते हैं कि सर आप चेक करो कि मैं कहां गलत हूं, ठीक है, तो आप इसके बारे में यहां पर समझोगे। I TAT income tax appellate tribunal में कैसे अपील कर सकते हैं, हाई कोर्ट में कैसे अपील कर सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट में कैसे अपील कर सकते हैं। हम लोगों ने इंटरमीडिएट में थोड़ा-थोड़ा तो जरूर पढ़ा था, बट Final के अंदर हम लोग डेप्थ में पढ़ेंगे। इसके अलावा, अ, आपके केसेस को कैसे सेटल किया जाएगा उससे रिलेटेड कुछ कानून है, वो बात बताई जाती है, जैसे सेटलमेंट कमीशन बनाई जाती है गवर्नमेंट की तरफ से, तो कुछ ऐसी पावर्स हैं सेटलमेंट कमीशन के पास कि वो, अ, किस तरीके के केस को कैसे सॉल्व कर सकता है, क्या रूल्स, क्या पावर्स हैं उनके पास, क्या अथॉरिटीज हैं, ये सारी बातें हम लोगों ने इस पर्टिकुलर स्टडी नोट के अंदर पढ़ना है। Study note number nine is about advance ruling. दोस्तों जहां पर भी आपको लगता है कि आपके कानून में कुछ इंटरप्रिटेशन मिसिंग है, तो आप रेफर कर सकते हो एडवांस रूलिंग को। जनरली ये नॉन रेजिडेंट केस के अंदर होता है। कहां पे होता है? Non resident. Non residents advance ruling मांगते हैं, कहते हैं सर हमें आपके कानून में कुछ इंटरप्रिटेशन मिसिंग लगती है, हमें इसकी इंटरप्रिटेशन दो, हमारे लिए कहां पे आपने सही किया, हमारे लिए आपने कहां गलत किया। तो एडवांस रूलिंग में इंटरप्रिटेशन दी जाती है कानून की कि कैसे कानून को इंटरप्रेट किया जाएगा, क्या लिखा हुआ है कानून के अंदर, नॉन रेजिडेंट्स के लिए कैसे फायदा उठाया जा सकता है नॉन रेजिडेंट, और कैसे उसका नुकसान होगा नॉन रेजिडेंट को। मतलब अगर एक नॉन रेजिडेंट को मैं एक एग्जांपल के तौर पे बताता हूं, जैसे नॉन रेजिडेंट को एक प्लानिंग दी जाए कि भाई तुझे पता है तुझे नॉन रेजिडेंट ही रहना है हमारे देश के अंदर, तो अगर तुझे नॉन रेजिडेंट रहना है हमारे देश के अंदर तो हमारे देश में 182 डेज से ज्यादा मत आइयो। समझ में आ गई बात? अगर एक पहली बार आ रहा है तो, और अगर पहले भी आता रहा है तो भाई 60 दिन से ज्यादा मत आइयो। समझ में आ गई बात? ये वो रीजंस होंगे जिसकी वजह से वो बंदा नॉन रेजिडेंट बन सकता है। तो ऐसी कुछ बातें, ऐसे कुछ इंटरप्रिटेशन कानून की जो हेल्प करेंगे किसको, नॉन रेजिडेंट्स को, हम पढ़ेंगे उसके लिए एडवांस रूलिंग। और भी बहुत सारी बातें, एडवांस रूलिंग के पास क्या अथॉरिटीज होती हैं, क्या पावर्स होती हैं, क्या प्रोसीजर होता है एडवांस रूलिंग का, क्या कॉन्सेप्ट है, तो इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे study note number 9। Study note number 10 is about penalties and prosecution. तो भाई पेनल्टीज क्या होंगी, क्या प्रोसीजर होंगे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के जब आप पैसा नहीं पे करते हो टाइम पर, क्या पेनल्टीज होंगी, वो सब बातें यहां पर स्टडी नोट नंबर 10 में बात की जा रही है। Study note number 11 is about business restructuring and reorganisation. तो डी मर्जर में इनकम टैक्स कैसे लगेगा, अगर डी मर्ज हो जाती हैं कंपनीज, एक कंपनी दो कंपनी में स्प्लिट हो जाती हैं, उस पर इनकम टैक्स कैसे लगेगा। दो कंपनीज अगर एक बन जाती हैं तो अगर उनका इनकम टैक्स कैलकुलेट करना हो तो कैसे निकलेगा। स्लम्प सेल के केस में इनकम टैक्स कैसे निकलेगा। वैसे स्लम्प सेल मैंने इंटरमीडिएट में कराया है, याद करो, है ना, बट अगर नहीं भी याद है कोई बात नहीं, हम लोग दोबारा करेंगे, हम सब कुछ दोबारा करेंगे, ठीक है जी। Conversion of sole proprietary business of firm into company, तो बेटा ये बात भी हम लोग डेप्रिसिएशन के अंदर याद है, प्रोपोर्शनेट डेप्रिसिएशन पढ़ते थे इंटरमीडिएट में, जी हाँ, वहां पर इसका इस्तेमाल होगा, हम ये सब बातें इसके अंदर डिस्कस करेंगे। कैपिटल गेन उनके ऊपर कैसे कैलकुलेट होगा, उनकी इनकम टैक्स कैसे निकाला जाएगा। स्टडी नोट नंबर 11 बड़ा ही इंटरेस्टिंग है। इसके बाद बात करेंगे स्टडी नोट 12 की, जो बात करता है जो आपको बड़ा पसंद आने वाला है पर्सनली, टैक्स प्लानिंग। जी हाँ, आपको बड़ा अच्छा लगेगा जब आपको पता चले कि इनकम टैक्स के अंदर ये ये कानून है और इस तरीके से आप इनकम टैक्स में प्लानिंग कर सकते हो। टैक्स प्लानिंग दोस्तों, टैक्स प्लानिंग एक लीगल वे है, लीगल वे है टैक्स को प्लान करने का, टैक्स को बचाने का लीगल वे। समझ में आ गई बात? This is a legal way, ये एक लीगल तरीका है, इलीगल तरीका नहीं है। समझ में आया? जो इलीगल करते हैं वो टैक्स इवेजन करते हैं। क्या करते हैं? टैक्स इवेजन। और एक होता है टैक्स अवॉइडेंस, जो लूप होल का फायदा उठाते हैं।
दोस्तों याद आ रहा है मैंने इसके बारे में भी इंटरमीडिएट पर थोड़ा सा बताया होगा। टैक्स प्लानिंग क्या होती है, लीगल तरीके से इनकम टैक्स को प्लान करना। अवॉइडेंस क्या होती है, लूप होल को फायदा उठा के, कानून के लूप होल्स का फायदा उठा के आप क्या करते हो, टैक्स को अवॉइड करते हो पे करने के लिए, जिसके लिए गवर्नमेंट ने क्लबिंग ऑफ इनकम बनाया था, याद आ रहा है। सर टैक्स इवेजन क्या होता है, जहां पे आप टैक्स की चोरी करते हो, साफ तौर पे टैक्स की क्या करते हो, चोरी करते हो, तो टैक्स इवेजन हम लोग वहां समझेंगे। इसके अलावा टैक्स प्लानिंग, तो different aspects of tax planning हम लोग उसके टाइप्स, उसके कैसे उसको प्लान किया जा सकता है, उसके बारे में कुछ समझेंगे। Study note number 13 is about income tax authorities, जो मैं इंटरमीडिएट में थोड़ा बहुत करवा देता हूं कि क्या है इनकम टैक्स की अथॉरिटीज, सबसे पहले कौन आता है, उसके नीचे कौन आता है, उसके नीचे कौन आता है। और मैं आपको बता दूं, मैं सबसे पहले यही स्टडी नोट से स्टार्ट करने वाला हूं, ठीक है। मैं थोड़ा बहुत आपको इस स्टडी नोट से ही स्टार्ट करवाने वाला हूं, इसके बारे में मैं बताने वाला हूं जो हमारी अगली क्लास के अंदर होगा, वो सबसे पहले मैं इनकम टैक्स अथॉरिटीज के बारे में बताने वाला हूं। तो मैं कुछ क्लासेस, कुछ कॉन्सेप्ट्स जो हैं वो मैं, मेरा तरीका थोड़ा सा डिफरेंट होगा, ठीक है। मैं थोड़ा यूनिक तरीके से करवाऊंगा, बट करवाऊंगा, सारी कवरेज करूंगा, कोई, कोई भी चीज़ मिसिंग नहीं होगी। हम सब कुछ सीएमए स्टडी मैट को ही रेफर करते हुए करेंगे, कोई भी और मटेरियल नहीं, सिर्फ स्टडी मैट को रेफर करना है। और कुछ क्वेश्चंस, एक्स्ट्रा क्वेश्चंस मैं आपको प्रैक्टिस के लिए दूंगा, कुछ, अ, अ, थ्योरी होगी जो थोड़ी सी यहाँ पर टफ लैंग्वेज होगी तो वो मैं लिखवाऊंगा अपनी लैंग्वेज में, ईजी लैंग्वेज में, जो आपको याद करने में और, अ, समझने में आसानी होगी बाद में जब आप रिवाइज करोगे, ठीक है जी। इनकम टैक्स अथॉरिटीज के बाद आ जाते हैं स्टडी नोट 14 में लाइबिलिटी इन स्पेशल केसेस। जी हाँ भाई, बिल्कुल दो नए कॉन्सेप्ट्स हैं जो आप लोगों ने कभी भी नहीं पढ़े, equalisation levy, tonnage tax scheme, legal representative execution. तो इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे, जब हम लोग करेंगे ये डिस्कस, हम तभी इसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। लाइबिलिटी इन स्पेशल केसेस, ये था स्टडी नोट 14। फिर study note 15 is about income computing disclosure standards, ICDS, ICDS, जहां पर हम लोगों ने इंटरमीडिएट में थोड़ा सा डिस्कशन किया था कि जैसे अकाउंट्स के लिए अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स हैं, वैसे ही इनकम टैक्स निकालने के लिए भी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने इनकम कंप्यूटिंग डिस्क्लोजर स्टैंडर्ड्स बना दिए। समझ में आ गई बात? तो वो डिस्कस करेंगे हम लोग। Study note 6 black money आ गया, ब्लैक मनी एक्ट, ठीक है, आपको बहुत मजा आएगा इस एक्ट को पढ़ने में। तो ये है आपका, अ, 50 मार्क्स का एडवांस DIRECT TAX लॉस। तो ये 50% कोर्स है, 50 मार्क्स ना बोलकर मैं 50% बोलूँ तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो ये है हमारा कोर्स, ठीक है, आधा वो कोर्स हो गया। अब आधे, अब देखो ये आधा जो आपने किया ना, इसमें कुछ ना कुछ रिलेटेड था किसके साथ, आपके इंटरमीडिएट लेवल के साथ, ठीक है। कुछ क्यों ज़्यादा अगर आपने देखा इंटरमीडिएट लेवल से कनेक्टेड था। और जब हम लोग ये वाला टॉपिक पढ़ते हैं, अब यहाँ पर हम लोगों ने ऐसा कोई भी टॉपिक नहीं पढ़ा जो पहले इंटरमीडिएट में कभी पढ़ा हो, क्योंकि एक बिल्कुल फ्रेश टॉपिक है INTERNATIONAL TAXATION।
मैंने आपको बताया ना कि कैसे डबल टैक्स को अवॉइड किया जा सकता है, क्या उसके लिए गवर्नमेंट ने दूसरी कंट्रीज के साथ एग्रीमेंट्स किए हुए हैं। जी हाँ, डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट हम लोग इसके बारे में डिस्कस करेंगे। हम इसके अंदर नॉन रेजिडेंट्स के बारे में बात करेंगे, हम इसके अंदर फॉरेन कंपनीज के बारे में बात करेंगे, हम इसके अंदर रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस के बारे में बात करेंगे। जो कंपनीज का फॉरेन कंपनी के साथ, अगर मेरी एक एक्स लिमिटेड इंडियन कंपनी है और उसकी कोई फॉरेन कंपनी है जो सब्सिडरी है और मैं उससे कोई सामान खरीद रहा हूं सस्ते में, बाजार से सस्ते रेट पे, तो ऐसा हो सकता है कि आप इनकम टैक्स अवॉइड करने के लिए ऐसा कर रहे हो, और वहां पर हम लोग पढ़ते हैं INTERNATIONAL TAXATION। तो दोस्तों INTERNATIONAL TAXATION कैसे लगता है, क्या कौन सी कंपनीज पर टैक्स लगता है, आर्म्स लेंथ प्राइस क्या होता है, इसके बारे में हम सब कुछ समझेंगे इस पर्टिकुलर स्टडी नोट में। बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टडी नोट होगा। ठीक है जी, गलती से हो गया, एक मिनट। हाँ जी, तो ये हम लोग पढ़ेंगे स्टडी नोट नंबर 17 INTERNATIONAL TAXATION के अंदर। फिर इसके बाद हमारा आ जाता है case studies. Study note 18 will be case studies. तो हम लोग केस स्टडीज, कुछ केसेस दिए हैं गवर्नमेंट ने, सॉरी आपके इंस्टीट्यूट ने, और उस इंस्टीट्यूट ने जो केस स्टडीज दिए हैं वो हमें उसकी एनालिसिस करनी है, कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं वो हमें स्टडी करने हैं। ठीक है, इसके बाद जो ये, ये भी करीब अगर 50 का वो 30 का इंटरनेशनल टैक्स, तो 20% ये है केस स्टडीज। ठीक है सर, इसके बाद कुछ स्टडी नोट 19 जो एमसीक्यूज दिए हुए हैं आपको सॉल्व करने के लिए, मैं आपको बता दूं जो आपका पेपर है, ये देखो पेपर भी दिखा देता हूं, ये देखो ये एक पेपर है आपका दिसंबर 2019 का, दिसंबर 2019 का पेपर आपको दिया हुआ है। ठीक है, हालांकि अब आपको पता है कि कोरोना की वजह से, कोविड की वजह से इंस्टीट्यूट ने कुछ अपने तरीकों में चेंजेस कर दिए हैं, क्वेश्चन पेपर के पैटर्न में चेंजेस कर दिए हैं, बट ये कंप्लीटली चेंज नहीं है। कोर्स तो वही है ना दोस्तों, कोर्स वही है, तो कंप्लीटली चेंज मैं नहीं कहूँगा। मैं फिर भी ये मान के चलता हूँ कि शायद इंस्टीट्यूट आगे आने वाले टाइम में इसको सब्जेक्टिव पेपर कर दे और पेपर रिटन एग्जाम हो और शायद ऑनलाइन चीज़ ख़त्म हो जाए दोबारा, तो वो ऑनलाइन सिर्फ फॉर द टाइम बीइंग हो रही है, मुझे ऐसा लगता है। आने वाले टाइम में शायद ये दोबारा फिर से रिटन एग्जामिनेशन में आ जाए। तो अगर हम लोग उस हिसाब से चलें तो दिसंबर 2019 का ये पेपर आपके सामने है, जिसमें लिखा हुआ है कि जो पहला सेक्शन ए है, ये सेक्शन ए जो है ये 20 नंबर का है, जो 10 क्वेश्चंस आपको दिए जाएंगे दो-दो नंबर के, विद रीजंस आपको अपने आंसर देने होंगे। एमसीक्यू सॉल्व करना है और रीजन भी आपको देना है। ठीक है, तो एक नंबर का एमसीक्यूज का आंसर होगा जो आपका करेक्ट होना चाहिए। उसके अलावा आपका रीजन भी सही होना चाहिए कि क्या रीजन है उसका। तो ये 10 क्वेश्चन ये वाले हो गए। इसके बाद अगर आप ध्यान से देखो तो सेक्शन बी जो आपको दिया गया है, ये सेक्शन बी आपका आ गया direct tax and international taxation का, जिसके अंदर सब्जेक्टिव पेपर है, डिस्क्रिप्टिव पेपर है।
अब यहाँ पर एसोसिएशन ऑफ पर्सन के ऊपर, एओपी के ऊपर एक क्वेश्चन आ गया, जहां पर डिडक्शन भी दे दी है सेक्शन 80 आई ए। बेटा 80C to 80U intermediate में भी 80 आई सीरीज पढ़ते हैं हम लोग, उसके बारे में डिस्कस किया गया, वो हम लोग देखेंगे इसके अंदर, ठीक है। इसके अलावा बिजनेस कनेक्शन के ऊपर एक क्वेश्चन आया हुआ है सेक्शन नंबर 9। दोस्तों ये बात अगर आपको याद आ रहा हो, हम लोग सेक्शन 9 जो है वो पढ़ लेते हैं इंटरमीडिएट के अंदर रेजिडेंशियल स्टेटस वाले चैप्टर के अंदर। बच्चों याद है 5, 6, 7 और 9, यही तो चार सेक्शन हम लोग पढ़ते हैं उस चैप्टर के अंदर। ये जो सेक्शन 9 है वो यही तो था, बिजनेस कनेक्शन क्या होता है, बिजनेस कनेक्शन के अंदर क्या आता है, प्रोफेशन कनेक्शन भी आता है, वही a person acting on behalf of non resident, एक नॉन रेजिडेंट के बिहाफ पर एक पर्सन एक्टिंग कर रहा है, एक एक्ट कर रहा है, क्या एक्ट कर रहा है, स्टॉक को मेंटेन कर रहा है, याद आ रहा है, वो सब बातें इसके अंदर यूज होंगी। तो इसका मतलब है आ गया ना इंटरमीडिएट का कोर्स। तो मेरे कहने का मतलब यहाँ पर ये है। इसके अलावा अगर आप ध्यान से देखो तो ये भी इंटरमीडिएट से रिलेटेड है, पीजीबीपी चैप्टर। पीजीबीपी चैप्टर दोस्तों हमने इंटरमीडिएट में जो पीजीबीपी के प्रोविजंस पढ़े थे हमें दोबारा पढ़ने पड़ेंगे, क्योंकि पीजीबीपी चैप्टर से रिलेटेड फिर से यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया गया है। ये पूरा पीजीबीपी टॉपिक का है पूरा, ये देखो ये सारी कैलकुलेशंस पीजीबीपी टॉपिक की है। वही net profit as per P and L उठाते हैं, उसके बाद हम लोग एडजस्टमेंट्स करते हैं और फिर हम लोग प्रॉफिट कैलकुलेट करते हैं, याद आ रहा है। बट इसके अंदर एक नई चीज आ जाएगी which will be the MAT provisions. तो आपको नॉर्मल प्रोविजंस पर भी इनकम टैक्स निकालने हैं और फिर मैट के हिसाब से जो टैक्स है वो क्या है। जैसे हम लोग बेटा हम लोग एएमटी पढ़ते थे फर्म्स के लिए और इंडिविजुअल्स के लिए, एएमटी था इंडिविजुअल्स और फर्म्स वगैरह के लिए और मैट हो गया कंपनीज के लिए। तो बेटा नॉर्मल प्रोविजंस में इनकम टैक्स क्या आ रहा है और मैट प्रोविजंस के हिसाब से इनकम टैक्स क्या आ रहा है, याद आ रहा है। तो ये तरीके से हमें गवर्नमेंट को क्या पे करना है, इतना अमाउंट एटलीस्ट पे करना है, इसीलिए इसको बोलते हैं मिनिमम ऑल्टरनेट टैक्स। ये बातें हम लोग डिस्कस करेंगे इस कोर्स के अंदर। तो ये बात आपको बाकी सारी चीज़ें आपको वहाँ पर वही दिमाग लगाना पड़ेगा जो आप इंटरमीडिएट में पीजीबीपी चैप्टर में पढ़ते थे, ठीक है। तो चिंता करने की जरूरत नहीं है दोस्तों। इसके अलावा आपको पढ़ना है पार्टनरशिप फर्म की इनकम्स को कैसे कैलकुलेट करना है। ये देखो, ये भी क्वेश्चन थोड़ा सा रिलेशन इसका किसके साथ है, पीजीबीपी के साथ ही है। पीजीबीपी में जो हम फर्म वाला चैप्टर पढ़ते थे वो ये वाला टॉपिक ही है। तो अगेन इंडिविजुअल्स का कहानी आ गई ना, तो इसका मतलब है ये पुराना इंटरमीडिएट आपका वेस्ट नहीं गया, वो सब आपको दोबारा रिवाइज करना होगा। फिर अगर आप यहां पर देखो तो यहां पर बात की गई है स्लम्प सेल की। Slump sale capital gain chapter में मैं करवा देता हूं, जी हाँ, कैपिटल गेन चैप्टर में मैं करवा देता हूं ऑलरेडी। तो ये वो वाला पार्ट है, ये वो वाला क्वेश्चन है जो एग्जाम में आ चुका है और ये 8 नंबर का क्वेश्चन, नहीं कितने नंबर का आया हुआ है, हाँ 8 मार्क्स का ये क्वेश्चन आया है स्लम्प सेल पर। आगे देखो, आगे आ जाओ तो अगर मैं यहाँ पर देखूं तो यहाँ पर तो चलो ये तो INTERNATIONAL TAXATION के ऊपर कुछ क्वेश्चंस हैं, इसको अभी हम लोगों ने किया नहीं है तो अभी हम छोड़ देते हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ अगर हम बढ़ें तो यहाँ पर अगेन ट्रांसफर प्राइसिंग के ऊपर है। क्वेश्चन नंबर, ये भी INTERNATIONAL TAXATION है, बी पार्ट, सी पार्ट भी INTERNATIONAL TAXATION। सेवेंथ क्वेश्चन बड़ा इंटरेस्टिंग, बड़ा ही इजी, आप अभी सॉल्व कर सकते हो। पता है कौन सा है? इंसिडेंस ऑफ टैक्स। बेटा याद आ रहा है incidence of tax chapter, incidence of tax chapter question number seven का जो ए पार्ट है ना, ये देखो, इसमें आपको वही बताना है कि कौन सी इनकम कब किसको टैक्स होती है। ये आर ओ आर दिया हुआ है, ये आर ओ आर है, रेजिडेंट एंड ऑर्डिनरी रेजिडेंट, और उसके टैक्स ट्रीटमेंट बतानी है। कर सकते हो ये क्वेश्चन भी, आसान क्वेश्चन है। इसके बाद, इसके बाद आ जाओ, ये देखो प्रिजम्पटिव के ऊपर एक क्वेश्चन है, तो ये आप लोगों ने अभी तक नहीं किया था। ये, अ, अ, शिपिंग कंपनीज के लिए प्रिजम्पटिव इनकम क्या होती है उसकी कैलकुलेशन के बारे में वो डिस्कस करना है हमें, और बाकी एक कुछ थियोरेटिकल पार्ट क्वेश्चन नंबर एट में दिया हुआ है। ये है आपका पेपर का पैटर्न। तो एग्जामिनेशन में जो पैटर्न आना है वो आपको एग्जैक्टली ऐसा ही आना चाहिए, ठीक है, रिटन एग्जामिनेशन में। बट हाँ, ऑनलाइन एग्जामिनेशन में जो पैटर्न आ रहा है वो ये कि कुछ एमसीक्यूज देंगे जो कि अभी तक पैटर्न पता ही नहीं है हमें, है ना। तो एमसीक्यूज देंगे, कुछ ऑनलाइन, अ, में एमसीक्यूज के अलावा डिस्क्रिप्टिव भी दे रहे हैं। तो लेट्स सी वो आगे क्या पैटर्न आता है। बट अगर मैं इस एग्जामिनेशन पैटर्न को फॉलो करूँ तो इस तरीके से आपका एग्जाम है, और मेरे हिसाब से आजाम, आराम से आप पेपर में 80 प्लस स्कोर कर सकते हो अगर आप बहुत ही ध्यान से पढ़ोगे और मन लगा के पढ़ोगे, चीज़ों को समझोगे, रटोगे नहीं, समझोगे। ठीक है जी, चलो थैंक यू एवरीवन, आज के लिए इतना ही करते हैं दोस्तों। अगली क्लास में मिलते हैं। अगले क्लास, अ, जो होगी हमारी वो होगी, अ, कोर्स से रिलेटेड, कोर्स का कोई चैप्टर उठाएँगे और इंटरेस्टिंग सा और मज़े करेंगे। ठीक है जी, थैंक यू बच्चों, बाय बाय।